तरह का नाश्वा आपने पहले कवी नहीं बनाया होगा। इसे बनाने में जादा तेल की भी जरुरत नहीं होती है। फुल गोवी का चुमी नाश्ya बना रही हैं। उसे में दो तरह से बनाना बताऊंगी। तो पूरी वीडियो को जरूर देखे! इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने 100 ग्राम फुल गोवी लिया है फुल गोवी को मैंने अच्छे से साफ कर लिया है और इसे वाश कर लिया है अब फुल गोवी को हम कद्दुकस करेंगे तो कदुकस करने के लिए मैंने इस तरह के ग्रेटर का यूज़ किया है तो पूरे फूल गोबी को हम कदुकस कर लेंगे फूल गोबी को में बड़े वाले ग्रेटर से कदुकस कर रही हूँ अगर आपके पास इस तरह का बड़ा वाले ग्रेटर नहीं है तो आप बारिक वाले ग्रेटर की हल्प से भी इसे कद्दू कस कर सकते हैं फूल गोबी को मैंने अच्छे से साफ कर लिया है फूल गोबी में कीडे आते हैं तो इन्हें अच्छे से देख ले और अच्छे से साफ करें तो पूरे फूल गोबी को मैंने कद्दू कस कर लिया है फूल गोबी को मैंने कद्दू कस किया है आप चाहें तो बारिक बारिक कट भी कर सकते हैं अब इसमें हम डालेंगे आधा कप दरदरी पीसे हुई हरी मटर दू चमर शिमला मिर्ज आधी गाजर गाजर को भी मेने का दुकस कर लिया है दो बारिक कटी हुई हरी मिर्च स्वात के नुसा डालेंगी नमक आधा चमच लाल मिर्च पाउडर आधा निवु का रस निचोड कर डाल देंगे निवु के रस की जगा पर आप चाट मसाला पाउडर डाल सकते ही इससे नाष्टे में बहुत ही चटपटा टेस्ट आएगा बारिक कटा हुआ हरा धन्यपत्ती डाल देंगे अब इसमें हम डालेंगे मैजरिंग कप से एक कप बेसन तो बेसन को बाउल में डाल देंगे सारे इंड़िडेंस को मिक्स कर लिए ब्वाई सकते हैं मैनेज में और भी हरी सब़ी एड़ कर सकते हैं मेनीज में पियाज को यूज नहीं किया आप चाहे तो भी डाल सकते हैं या फिर हरा पियाज डाल सकते हैं पत्तपर decreases नाश्थतバर जरूर और बैटर तयार करेंगे तो बैटर में थोड़ा थोड़ा पाने डालेंगे इसे मिक्स करते जाएंगे पानी थोड़ा थोड़ा करके ही डालें कि सब्जियों में भी मॉश्चर है और बैसन बहुत जल्दी गेला होता है तो हम बैटर को जादा गेला नहीं करना है बच्चे ह आप देख सकते हैं मैंने पानी डालकर इस तरह से बैटर तयार करा है इसे मैंने पतला नहीं करा है बस इस तरह से हमें इस बैटर की कंसंडेंसे रखनी है अब गेस पर मैंने एक पेन रखा है पेन को ओल से ग्रीस कर लेंगे मैंने चोटे वाले पेन का यूज किया है अगर आपके पास इस तरह का पेन नहीं है तो आप इस नाच्टिक को तबे पर भी बना सकते हैं पेन भी अलका सा गर्म हो गया है अब आपने जो बैटर तयार किया है उसे हम पेन पर डालेंगे पेन पर बैटर को फैला देंगे इस तरह का हेल्दी नाच्टा जरूर बना कर देखें बहुत ही टेस्टी लगता है बैटर को पैन पर फैला दिया है इसे सभी तरब से फ्लेट कर लिया है अब इसे हम कवर कर देंगे और दो से तीन मुझी तक कवर करके पकने के छोड़ेंगे गेस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो ही रखेंगे दो से तीन मीट हो गए हैं, हम ढपकन हटा लेंगे इस शीट के उपर ओईल ग्रीस कर लेंगे अब इसे हम पलट लेंगे तो शीट को मैंने पलट लिया है आप देख सकते हैं, एक साइट से ये नाश्ते की शीट पक चुकी है अब इसे हम ओपन ही पकाएंगे, कवर नहीं करेंगे तो एक से दो मिनिट तक दूसी साइट से भी पका लेंगे गेस की फ्लेम को स्लो ही रखेंगे तो दो मिनिट हो गए हैं, इसे हम पलटेंगे तो देखिए दूसी साइट से भी ये नाश्ता पक चुका है इसे प्लेट में निकाल लेंगे तो इस तरह से एक प्रकार का नाष्टा तो मैंने आपको बना कर दिखा दिया है अब हम दूसरे नाष्टे के तयारी करते हैं अब मैंने केक्टिन लिया है तो केक्टिन को ओल से ग्रीस कर लेंगे अगर आपके पास इस तरह का केक्टिन नहीं है तो आप किसी भी प्लेट में इस नार्ष्टे को बना सकते हैं इसे उल्ची ग्रीस कर लेंगे तो मॉल्ड को मैंने उपर तक ग्रीस कर लिया है अब बागी के बचेवे बटर को हम केक्टिन में डाल देंगे और बेटर को सभी तरफ फैला देंगे इस तरह से आप इस नार्ष्टे को दो तरह से बना सकते हैं तो दोनों तरह का नार्ष्टा बहुत ही टेश्टी लगता है तो सुरे पूरे बेटर को मैंने केक टिन पर फेला दिया है आप दिख सकते हैं और इसे टेप कर लिएंगे ताकि बेटर जो है पूरी तरह से फ्लेट हो जाए तो अब हम चलते हैं गेस की और एक कडाई में मैंने पानी डाल का गर्म होने के लिए पहले से ही रख दिया था तो पानी भी गर्म हो गया है आप देख सकते हैं पानी में बबल सुटने लगे हैं अब कडाई में हम एक स्टेंड रखेंगे स्टेंड के ओपर बैटर वाले टीन को रख देंगे अब इसे कवर कर देते हैं कवर करके 15 से 20 मिनित तक इसे स्टेम होने के लिए छोड़ेंगे ये इसके फ्लेम को मीडियम रखेंगे 15 मिनिट हो गए हैं धकन शटालेंगे इस नाष्टि को चेक कर लेते ही जुन नाष्टा है वह पका है यह नहीं इसके लिए ने एक तुथपिक ली तुद्पिक को नाश्टे के अंदर डालेंगे तो आप देख सकते हैं तुद्पिक क्लीन निकल कर आई है गेस बंद कर देंगे ओटीन को बाहर निकाल लेंगे नाश्टा पकाते पकाते कड़ाही में पानी कम हो जाए तो आप पानी वह डाल दे तो मॉल्ड को मैंने बाहर निकाल लिया है अब इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे आप चाहें तो इसे पंके के नीची रखकर ठंडा कर सकते हैं तो इसे मैंने ठंडा कर लिया है अब इसके केनारी को अलग कर लेंगे ठंडा होने पर केनारी थोड़ी थोड़ी अलग हो गई है चाको के हेल्प से पुरी तरह से इसे अलग कर लेंगे इस नाच्टे की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके जरूर बताएं तो अब इसे हम पल्टा लेंगे वो टेप करेंगे इसे टीन में से बहार निकाल लेंगे तो चारो किनारी अलग कर ली है अब इसके हम पीसेस कट कर लेंगे तो आप अपने मन चाही शेप में इसके पीसेस कट कर सकते हैं तो मैंने इसे रेक्टेंगल पीसेस में कट किया है सारे पीसेस निकाल लेंगे तो सारे पीसेस मैंने केक्टीन में से बहार निकाल लिये हैं अब इस नाच्टे को मैं सेलो फ्राइ करूंगी आप चाहें तो इस नाटस्ती को बिना सेलो फ्राय करें चट्नी के साथ सर्व कर सकते हैं तो अब हम चलते हैं गेस की और गेस पर मैंने एक तवा रखा है तवे पर दो चमस तेल डाल देंगे तेल को गर्म कर लेंगे तो तेल भी गर्म होने लगा है अब हमने जो पीसेज कट करके रखे थे उन्हें हम तवे पर रखेंगे मीडियम फ्लेम पर सारे पीसेज को सेलो फ्राइ कर लेंगे चार से पाच मिनीट तक मैंने इन्हें एक साइट से सेलो फ्राइ कर लिया है अब इन्हें पलट लेंगे तो आप देख सकते हैं ये पीसे गोल्डन ब्राउन हो गए हैं सबी को पलट लेंगे इसी तरह से दूसे साइट से भी सेलो फ्राइ कर लेंगे सारे पीसे सेलो फ्राय हो गए हैं दूसरे साइट से भी आप देख सकते हैं सेलो फ्राय हो गए हैं इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे तो दोनों तरह का नाष्टा बन कर तयार है इस नाष्टे को हमने सबसे पहले बनाया था और बचे हुई बेटा से हमने ये नाष्टा तयार किया है तो इस नाष्टे को जरूर बना कर देखे तो बहुती कम देल में गोबी का नाष्टा तयार हो गया है इस नाश्टे को आप मन पसंद चट्ने के साथ सर्व करें बच्चे बड़े सभी को ये नाश्टा पसंद आएगा तो फ्रेंड्स रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें तो मिलते हैं एको नई वीडियो के साथ, थेंक यू फ्रेंड्स